दिनाग 24 स्वरेली 2023 के सायंकाल उमेश पाल जोकी 2005 के राजुपाल इधायक हक्या कांड कर गवा थे उनकी बरबर हत्याद गाड़ी सवार बदमासों ने असलाफ एवम बंवित्यादी चला कर की थी इस हत्याकार्ण में पूरे अदेश को धहला दिया था सरकार की तरफ से विधान सभा के पटल पर सभी अब राधियों के वुरुद कड़ी से कड़ी कारवाई करने के कारश्वासन भी दिया गया था तथा उसी अनुरूप पुलिस को इन सभी बदमाशों को कानून के दायरे में लाने के लिए निर्देश मिले थे इसी करम में आज त्याग राज जनपत के धूमन गंछा थाना चेतर में एक मुद्भेड हुई जिसमे की उस घटना में समलित अरबाज पुत्र अफा जो की मल्लापूर थानापूरा मुफ्ती प्रियागरज का रहने वाला है तथा इसके पास से एक 32 गोर की पिस्टल बरामद हुई है इस पर आरोप है कि घटना के दिन जो क्रेटा गाड़ी इस्तमाल हुई थी उसका यह ट्राइबर था तथा उस दिन इसके द्वारा फाइरिंग भी की गई थी जब उपजार है तू अस्पताल लाया गया उस द्वरान जो अभी तक की प्राप्त सुचना है उसके हिसाब से इसके मिर्थ होने की समाचार प्राप्त हुए है उत्तर प्रदेश शासन और उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा सभी ऐसे पेशेवर, माफिया, एवर, गैंक्स्टर, लोगों के खिलाफ एक अभियान छेड़ा गया है और ऐसे शातिर और पेशेवर गत्तियों को संडक्षन देने वालों के वुरुद्ध भी धारा एक सबीस भी के तहट कारवाई की जाएगी जो लोग भी ऐसे लोगों को पनाह देंगे संडक्षन देंगे वो इनके कृत्त में भागिदार होंगे पुत्तर प्रदेश पुलिस सबसे अपीर करती है कि अगर कोई भी व्यक्ति आपसे संडक्षन मांगे जो की गलत व्यक्ति है तो इसकी तत्काल सूचना अस्थानिय पुलिस को दे आपका नाम गोपनिय रखा जाएगा साथी साथ पुलिस महानी देशक उत्तर प्रदेश के द्वारा अस्थानिय अस्थानिय अधिकारियों को ये निर्देश दिये गए हैं कि इस अपराद में लिप सभी वक्तियों को जल्द से जल्द कानून के दायरे में लाया जाए इन पर इनाम गुशित किया जाए और इनाम की राशी विविन अस्थरों के बढ़ाई जाए अगर आवश्यक है तो मुख्याले अस्थर से भी इस पर इनाम गुशित किया जाएगा और अगर कोई प्राइवेट वक्ति इसकी सूजना देता है तो इनाम की राशी उस प्राइवेट वक् प्रती जीरो टॉल्रेंस की निती आगे भी कायम रहेगी और कानून हाथ में लेने वाले अपराधियों को किसी भी हालत में छोड़ा नहीं जाएगा दन्यवाद